हा तो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी की हैवी डीमांड पर इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ 6 ग्रेंडलिक की टीम, ड्रीम की टीम तो प्लीज सबसे पहले तो आपको क्या करना है वीडियो को पूरा देखना है क्योंकि आगर आपने वीडियो को पूरा नहीं देखा तो आप वीडियो को समझे नहीं पाओगे, आप टीम को बना नहीं पाओगे, और फ्रेंज टीम बनाने से पहले आपको ये भी पता होना चाहिए का किर पॉसिबल प्लेंग इलेवन जो प्लेंग इलेवन हैं दोनों ही जानते हो इस IPL में तीन शतक लगा चुके हैं एक 50 लगा चुके और बहुत ज़्यादा बहतरी इन फॉर में चल रहे हैं अब RCB के सामने सबसे बड़ी जो चुनोती होगी वो होगी जोस बटलर को आउट करना ध्यान रखना RCB के पास इस IPL का मतलब जो अच्छा आटेक मैं क बताने वालों तो प्लीज वीडियो को लाज तक देखते रहे हैं उससे पहले फ्रेंस एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से हमारा जो टेलीग्राम में वो मनी गुरुजी के नाम से आपको हमारा सबसे पहले तो जाकर आपको टेलीग्राम जोइन करना है टेलीग्राम के एक बार हम नजर डाल देते हैं मेच डिटेल पर तो मुकाबला खेला जाएगा RCB वर्सेज राजिस्तान रोयल के बीच में 26 अप्रेल को ये मुकाबला होगा शाम को 7.5 बेसे मुकाबला खेला जाएगा माराष्ट क्रिकेट एसोशेशन स्टेडियम पूर्य के ग्राउंड जी श्पेशल फेक्ट में तो मनिकुर जी श्पेशल फेक्ट में सबसे पहले हम बात करें हैं तो दोनों ही टीमों के बीच में अभी तक जो मुकाबले खेले गए हैं वो 23 मुकाबले खेले गए हैं उसमें 13 मुकाबले RCB की टीम ने जीते हैं राजस्तान रोयल की टीम ने 10 अब बात אז के बारे हैं तो आरसे भी की टीम आडमाले इस सीजन में खेल चुक है, पांच मुकाबले इनोंने जीते है, तीन मुकाबले खेले हैं पाच मुकाबले इन्हों ने भी विन किये लेकिन मुकाबले ये ओनली दो ही हा रहे हैं तो चलिए फ्रेंस अब की प्लेयर के बारे में भी बात कर लेता हूं सबसे पहला नाम आएगा ग्लेन मेक्सवेल का जो की बल्ले बाजी के साथ में गेन बाजी से भी कंट्रि इनकी 153 प्लस किये साथ इसाथ ये 1350 भी जड़ चुके अगर हम गेन बाजी के नजरिये से देखें तो 102 मुकाबलों की 59 इनिंग में इन्हों ने गेन बाजी किये और उसमें इन्होंने 23 विकेट निकाले 15 पर 3 इनका सर्वसेष्टा 8.5 की एकोनोमी थी अब फ्रेंस कुछ प्लेयर के बारे में भी बताने वालों उससे पहले अगर ग्लेन मेक्सविल का इस IPL का रिकोर्ड देखें तो इस IPL में इन्होंने 5 मुकाबले खेले हैं 124 रन बना है 31 की एवरेट से और एक विकेट भी ये निकाल चुके लेकिन अगर राजिस्तान रोयल की बात आती है त 10 मुकाबलों में इन्होंने ओनली एक ही विकेट निकाला है इस बात को ध्यान में रखकर चलना और 201 रन बना है जोस बटलर की में बात करूँ आरसेबी के सामने 6 मुकाबलों में 206 रन बना है वो भी आप एवरेज देखो बहुत कमाल की 41 की इनकी एवरेज ये RCB के सामने फिर विराट कोली के अगर मैं बात करू तो राजस्तान रोयल के सामने 25 मुकाबले इन्होंने के लिए 584 रन इन्होंने बनाए वो भी 29 की एवरेज से फिर संजू सेमसंग की बात करें तो संजू सेमसंग का भी एवरेज बहुत अच्छा है 14 मेचों में 22 का इनका एवरेज अब बात कर लेते हैं ट्रेंट बोल्ट की जो कि बहुत कम लोग लेकर चलेंगे ये फेंटेसी में ट्रेंट बोल्ट को क्योंकि इनका इतना ज्यादा अच्छा परदशन इस आईपेल में नहीं रहा है लेकिन अगर RCB के सामने जब ये खेलते हैं तो आठ मेचों में 13 विक की प्लेयर और प्लेयर प्लेयर प्रस्फोन्मेंस के बारे में हमनें बात की थोड़े से रिस्की प्लेयर में बतूंगा इश्ख है गर चल गए तो आपको गरेंड लिग तर वहन करवा सकतें सबसे पहला नाम आता है युजी चेहल का RCB के सामने एक मुकाबले खेले हैं दो विकेट इनों निकाले वही पर देवदत पड़ीकल ने एक मुकाबले में 37 रन मना है RCB के सामने राहुल तेवटिया जो कि बल्ले बाजी करम बहुत ज़ादा इनका निचे रहता और इनसे ज़्यादा गेंद बाजी करवा ही नहीं जारी लेकिन अगर इनसे गेंद बाजी करवा ही जाए तो क्या कुछ कर सकते हैं अगर हम बात करें रिकोर्ड के आदार में तो 5 मेचों मैं 45 सी रन मना है RCB के सामने बाजी करम बहुत ज़ादा निचे इनका आता है और दो विकिट यह निकाल चुके अगर चल गए तो आपको यह एक मत्र प्लेर गिनलिक तक वोन करवा सकता है अब फ्रेंज हम बात करें तो आप देखोगे बल्ले बाजी शेक्शन की अगर मैं बात करूँ पिछ रिपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो इस ग्राउंड पर 46 मुकाबले खेले गए उसमें से 22 मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम ने जीते 24 मुकाबले बाद में बल्ले बाजी करने वाली टीम ने जीते फिर्स इनिंग के आवरेज स्कोर यहाँ पर 161 का जो की कभी कमाल का है पूरी तरह से बल्ले बजी अनुकुल विकेट हमें यहाँ पर नजर आता है हाईस्ट यहाँ पर 211 का बना है यह लोविस्ट बना है वो बना है त्योटर रण का scoring pattern की मैं बात करूँ तो आप देखोगे 1500 से कम यहाँ पर 10 बार बने है 1500 से 119 के बीच में 17 बार बने है 117 से 119 के बीच में 13 बार बने है और 190 से उपर बने है वो बने है 6 बार तो आप देखोगे यहाँ पर low भी बना है इस IPL का एक मेच हुआ था उसमें 210 रन और 150 रन बने थे उन 50 बने थे उसमें 13 विकेट गिरे थे पेसर ने 10 विकेट लिये थे ध्यान रखना पेसर का बोल बला यहाँ पर ज्यादा रहता है इस पिर नर ने ओनली 3 विकेट निकाले थे फिर आप देखो के दूसरे मेच में ejerc into 1 dragging 157 बने थे उसमें भी 12 विकेट पेसर ने लिये थे इस्पिणर ने ओनली 2 विकेट लिये थे फिर अम बात करें यहाँ से 171 muita बने थे 122 बने थे उसमें भी पेसर ने 6 विकेट लिये थे फिर हम बात करेंगे यहां से next मुकाबले के बारे में तो 111-152 का स्कोर बना था उसमें 9 विकेट गिरे थे 6 पेसर ने लिये थे spinner को only 1 विकेट मिला था तो कहने का मतलब यह है कि spinner को बहुत कम विकेट मिल रहे अब यहां पर आप देखोगे 108 रन बने थे 166 रन बने थे 14 विकेट गिरे थे 11 विक पेसर ने लिये थे only spinner ने एक विकेट लिया था सबसे पहले हम जान लेते हैं रोयल चलंजर बैंगलोर की टीम से तो फैब डूपलेसी है अनूज रावाद है विराड कोली है ग्लेन मेक्सवेल है दिनेश कार्थिक शाबाज एमद अब फ्रेंज यहां पर मैं आपको बता दूँ फैब डूपलेसी ने भी अभी तो कोई अच्छी पारिया इनके बल्ले से जरूर निकली अनूज रावत पूरी तरह से फ्लोप चल रहे हैं विराड कोली पूरी पूरी तरह से फ्लोप चल रहे हैं मेक्सवेल ने कोई अच्छा काम तो नहीं किया लेकिन एवरेज प्रदशन दे रहे हैं दिनेश का अर्दिक विराड कोली ग्लेन मेक्सवेल जैसे लेकिन गेंद बाजी इस ट्यम की बहुत कमाल की क्योंकि इनके पास वैंड़ो उसरंगा है हर्शल पटेल जो हुआ तक कि मौमस सिराज और मेक्सवेल ले तो काफी एच्छी गेंद बाजी है रसी बी की लास्ट मीच में ये गेनबाजी क्या करेरी गेनबाजी तो क्या करती क्यों तो गेनबाजा को गेनबाजी करने का ज Layer करने का जगनाHE nीथा मेरा मुहमसी राज ने दू और में 015 अंद देकर कोई विकित नहीं लिया था हेजल वुड ने तीन ओर में 31 अंदेकर कोई विकिट नहीं लिया हर्शल पटेल ने दो और मठा अंदेकर एक विकिट लिया था वही पर वहीं डोच रंगा ने उनली एक ओर गेनवाजी की दी अब राजस्तान के हम बात करें तो राजस्तान की बल्ले बाजी इस सीजन बहुत ज़्यदा कमाल की काफी बार नोट आउट भी रहे इस बात को भी ध्यान में रखकर चलाएं करोन नायर को बल्ले बाजी करने का ज़्यदा मुका मिला नहीं है रियान पराग को बल्ले बाजी करने का मुका मिला नहीं है क्योंकि इनका टॉप ओडर ही बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहतरिन खेल रहा है फिर गेन बाजी की बात करें तो इनके पास रवी चंदर अशुइन जैसा बहतरिन एक्सपिरेंस गेन बाजी फिर ओबेट मेको है या फिर जिमनिशन मेंसा को एक खेलेगा ओबेट मेको है की हाई चांस है युजविंदर चहल बहुती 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 बहुतरिन गेन बाजी कर रहे है कैप्टन वाइस कैप्टन की चोईस रहते परसित कृष्णा ने अपना इलाई दिखाए थी लास्ट मुकाबले में तीन विकेट लिये थे ट्रेंट बोल्ड ने स्टार्ट काफी अच्छा क्या था लेकिन डिसर्टली मेचो में ये फ्लोप रहे है लेकिन गेन बाजी आप देखोगे राजिस्तान की बल्ले बाजी के साथ में ट्रेंट बोल्ड युजूिंदर चहल रवीचंदर अश्विन जैसे सीनियर प्लेयर परसित कृष्णा और ओबेट मेको जैसे यंग इस्टर है काफी अच्छा काम कर सकते राजिस्तान की टीम के लिए अब लास्ट मेच में ये क्या करकर आ रहे है लास्ट मेच में आप देखोगे ट्रेंट बोल्ड को कोई विकेट मिला नहीं था लेकिन बहुत बड़ा प्लेयर है परसित किश्णा ने तीन विकेट लिया थे मेको एन एक विकेट लिया था रवीचंदर हश्विन ने दो विकेट लिया थे युजिंदर चैल को एक विकेट मिला था और रियान पराग नने गेनबाजी की थी ेक और पर 22 रंद दिये थे तो चलिए फ्रेंज अब हम बात कर लेते हैं मेरी 6 Grand League की टीम के बारे में तो फ्रेंज 6 Grand League टीम देखने से पहले सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊंगा कौन से प्लिर अवेलेबले कौन से नहीं एप पर ले जागर ताकि आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि किस तरह केम टीम बना सकते हैं साथ इसाथ फ्रेंज यो फेंटू प्ले एप है बहुत जादा शानदार एप है फेंटू प्ले एपको अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये तो जाकर फेंटू प्ले एपको डाउनलोड कीजिए यहाँ पर फ्रेंज क्या खास है पहले तो आप डाउनलोड करेंगे आपको जो बोनस मिलेगा 100% बोनस लीक चलती है तो बिल्खुल फ्री में यहाँ पर आप खेल सकते हो फिर 25% तक बोनस आप ग्रेंड लिंक में यूज कर सकते हो फिर हम बात करें तो यहाँ पर पहले डिपोजीट पर आपको 200% तक बोनस मिल रहा है जिससे आप फ्री में केल सकते हो साथ ही साथ यह आपको पहले डिपोजीट पर एक्स्ट्रा रियल केश भी यह दे रहे तो मतलब कहने का मतलब बहुत ज़्यादा कमाल कर रहे है यह वाले तो जाहिए वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिए तो एक बाद डाउनलोड जरूर कर लीजीगा पहले हम देख लेते हैं कौन से प्लेयर अवेले हैं कौन से नहीं है फिलाल मैंने जोस बटल रोस अंजू सैमसंग को लिया है यहाँ पर फ्रेंस दो बल्ले बाद भी आप ले सकते हो फेंटू पलेपर तो मैंने यहाँ से फैब डूपलेसी और देवदत पडिकल को लिया है आप चाहें विराड कोली को ले सकते हो आप चाहें हेट मायर को यहाँ से ले सकते हो आप चाहें तो यहाँ पर प्रभु देशाई या करूड नहेर को भी अपनी टीम में ट्राइक कर सकते हो मैंने देवदेट पाडिकल और फेब डुपलेसी को अपनी टीम में जगे दिये एक कॉल डाउंडर मैंने लिया है वो लिया है ग्लेन मेक्सवेल आपके पास जो ऑप्शन है रवी चंद जैसे बहतरिन एक्सपिरेंस प्लेयर है फिर शाबाज एमद है रियान परागी इनमें से आप अपनी टीम में किसी प्लेयर को ट्राइक कर सकते हो मैंने ओल्ली मेक्सवेल को लिया है क्योंकि 6 बहतरिन गेनबाज में लेना चाह रहा था तो 6 गेनबाज मेंने लिया हाला कि यह जो पीछ है वो बल्ले बाजी के अनुकुल पीछ है गेनबाजों का ज़्यादा यहाँ पर रोल रहता नहीं है लेकिन बल्ले बाज इतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है तो जाहिर से बाद है विकेट तो गिरेंगे अगर विकेट गिरेंगे तो कौन ले सकते हैं मैंने ट्रेंड बोल्ड को लिया है वाइंडू अश्रंगा को लिया है जोस हेजल वूड को लिया है हर्शल पतेल को लिया है यूजवेंद्र चहल को लिया और परसित कृष्णा को मेरे अपनी टीम में लिया है तो 6 के 6 दिग पड़ी के अलोड फैब डोपले सी मेरी टीम में आ जाते हैं ग्लेन मेक्स्विल, वाइन्डू अश्रंगा, हर्शल पतेल, जो सेजलवूड मेरी टीम में आ जाते हैं परसित क्रिष्णा, युजिनर चाहे लोड ट्रेंड बोल तो फ्रेंड जो प्लेयर में लेना चाता था, वो सभी प्लेयर मेरे पास फैन्टू प्लेयर की टीम में आ जाते हैं करना सकते यहां पर बताने वाला हुख इं चेम आप की आप से ज़ेंग के आप अगर हुख आप यह कुलों आप यहलगे amd roman रहते हैं दो की जिसा कि मेरी जो winning होती है आप सभी जानते हो रोजा न जो मेरी winning होती है वो टेलीग्राम पर मैं शेयर करता हूँ टेलीग्राम पर आप देख सकते हो मेरी क्या winning रहती है लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिये यह टीम मेंगे यहांपर मैंने चेंज किया है विराट कोली किजे कि मैंने हैट मायर को वाइस केपनें आपके इच्छा से हाप बनेगmost क्योंकि कैप्टन वाइस क्टेन से ही आपकी रेंग बहुत ज़दी आजाती है तीसरी टीम की में बात करूँ तो तीसरी टीम में मैंने क्या किया है फिर से मैंने बल्लेबाज राजस्तान के तीनों लिए है जोस पटलर, संजू सेमसंग, देवदत पडिकल, विराट कोली, फैब डूपले सी और यहाँ पर मेने लिया है ग्लेन मेक्सविल को तो बल्ले बाजी मैंने बहुत ज़्यादा इस्ट्रोंग की क्यों पिछ जो है बल्ले बाजी के अनुकूले तो यहाँ पर मेने लिया है यहाँ पर मेने क्या चेंज किया यहाँ पर मैने संजू सेमसंग को नहीं लिया है फिर जोस बटलर, फैब डूपलेसी, हेट मायर, देवदत पडिकल, रवीच चंदर नश्विन मेरी टीम में आ जाते हैं फिर ग्लेन मेक्स्वेल, हेजल वूड, हर्शल पटेल, युजुंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट और प्रसित क्रिशना मेरी टीम में आ जाते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन आप इन दोनों को भी बना सकते हो, लेकिन बटलर अच्छी चोई से कर रिस्क लेना चाते हैं तो बटलर पर रही लीजिए मेरी टीम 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 मेरी मेरी टीम में आगे पांचों की पांचों गेंदबाज में कह सकता हूँ क्योंकि में गेंदबाजी करते हैं फिर विराट कोली फ्याप डूपलेसी को मैंने कैप्टेन वाइस कैप्टेन बनाया है जोस पडिलर संजु सेंपसंग हेड मायरोड पाडीकल को गेंदबाजो में बरोसा नहीं किया क्योंकि 5 जो पहले गीट मैंने टीम में दी उसमें मैंने गेंदबाजो पर बरोसा किया था फिर से याद दिला देता हूँ टेलीग्राम के लिंक में वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये फाइनल अपडेट में आपको टेलीग्राम पर दूगा टेलीग्राम आपको सर्च करने से नहीं मिलेगा इस बात को ध्यान रखना जो link मैंने वीडियो के नीचे description में दिये उसे link से आपको टेलीग्राम पर follow करना है टेलीग्राम अगर आँ सर्च करते हो तो मनी गुरुजी नाम से टेलीग्राम है 36,000 यूजर हमारे टेलीग्राम पर जुड़े हुए इस बात को ध्यान रखना बाकी जो चैनल है वो fraud है ध्यान साथ साथ आफ एंटू प्लेएप भी डाउनलोड कर लीजेगा link वीडियो के नीचे description में मिल जाएगी Thank you very much